हे गाइस, चलिए आज हम बनाते हैं बिल्कुल मार्केट जैसी मलाई कुल्फ़ी घर पर, वो भी बहुत ज़्यादा कम इंग्रेडिएंट्स में। और ना तो हमें इसके लिए milk powder चाहिए होगा और ना ही चाहिए हमें खोया, बस हम मिल्क लेंगे, दो से तीन इंग्रेडिएंट्स से हमारी मलाई कुल्फ़ी बनकर रेडी हो जाएगी कि आप एक बार खाओगे तो फ़ैन हो जाओगे। तो मैंने ना यहाँ पर आधा लीटर मिल्क ले लिया है, इसमें इलायची पाउडर डालकर इसको अच्छे से पका लेना है, मतलब दूध को उबाल आने तक पकाएंगे हाई फ्लेम पर। फिर हमने कर देना है गैस की फ्लेम को लो। तो मिल्क को हम पाँच मिनट तक लो फ्लेम पर कुक करेंगे। पाँच मिनट बाद हम इसमें ऐड करेंगे ब्रेड क्रम्स। तो हमने दो से तीन ब्रेड के साइड्स निकाल कर उसका ब्रेड क्रम्स बनाकर ऐड कर देना है। और फिर हम यहाँ पर लेंगे कोकोनट पाउडर। आप चाहे तो यहाँ पर कोकोनट को ग्रेट कर कर भी डाल सकते हो। मैंने यहाँ पर कोकोनट पाउडर लिया है। अब हमने चम्मच से अच्छे से मिक्स कर लेना है मिल्क और कोकोनट पाउडर और ब्रेड क्रम्स को। तो चम्मच चला चला कर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ब्रेड क्रम्स से क्या होगा ना, दूध थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। तो हमने यहाँ पर ना ब्रेड क्रम्स डालने के बाद चम्मच चलाते रहना है और जो मिल्क है वो थोड़ा थिक होना स्टार्ट हो जाएगा। तो पाँच मिनट लगेंगे इसको थिक होने में। तो जो ये मिल्क है ये बिल्कुल रबड़ी जैसा दिखना स्टार्ट हो जाएगा। और उसके बाद ना हमने इसमें ऐड कर देनी है शुगर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। तो चीनी जो है ना वो बिल्कुल लास्ट में ही ऐड करनी है ताकि जो चीनी है वो ज़्यादा मीठा ना हो जाए, तो हम इसलिए अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लास्ट में ऐड करेंगे। उसके बाद हमने गैस को बंद कर देना है, मतलब अच्छे से कुक करने के बाद हम गैस को बंद कर देंगे और इसको ठंडा करेंगे। ठंडा होने के बाद ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा मिल्क। फिर उसके बाद हमने इसको आइसक्रीम मोल्ड में डाल देना है। तो ये जो हमारा रबड़ी वाला मिल्क है ये एक एक करके सारे आइसक्रीम मोल्ड में हम फिल कर देंगे। उसके बाद हमने इसको ऊपर से कवर कर देना है और फिर रख देना है इसको फ्रीज़र में। और जब ये जम जाए अच्छे से, इसको बीच में छेड़ना नहीं है, बारह घंटे तो लग ही जाता है इसको जमने के लिए। और फिर इसके बाद मतलब रात को रखो तो सुबह तक जमी हुई मिलेगी। फिर इसके बाद हमने यहाँ पर पानी लेना है, इस तरीके से इसको डिप करना है और फिर हमारी आइसक्रीम जो है ना निकल जाएगी। इतनी ज़्यादा टेस्टी ये रबड़ी वाली आइसक्रीम आप लोग भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा क्योंकि आपको घर में ही मिल जाएगी ये बिल्कुल मलाई वाली कुल्फी। तो इस रेसिपी को ट्राई करना तो बनता ही है क्योंकि आप लोग जब तक खुद ट्राई नहीं करोगे तो आपको कैसे पता चलेगा कि ये कितनी ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आप लोगों को ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.